अब ख़बर चाइना से जहां सैलाब में फसे एक दमपत्ती को बचाया गया कैसे? देखिए चीन की ये दमपत्ती ट्रेक्टर के साथ नदी के तेज बहाव में फस गए थे जिसके बाद इन्हें बचाने की कोशिश शुरू हुई दरसल ये दमपत्ती ट्रैक्टर के साथ नदी पार करना चाहती थे नदी की तेज धार में फस गए इसके बाद उन्होंने मदद के लिए आपदा प्रबंधन वालों को फोन किया मौके पर पहुची रेस्क्यू टीम ने पहले तो दमपत्ती के पास तक रसी फेकने की कोशिश की जिसे पकड़ कर वो किनारे आ सके लेकिन इसमें काम्याबी नहीं मिली इसके बाद रेस्क्यू टीम के दो जावाज रसी के सहरे नदी में उतर गए और काफी मुश्किलों के बाद दमपत्ती को स्रक्षित किनारे पर लेकर आ गए